हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत और आज के इस वीडियो में हम NIFTY, BANK NIFTY और FINNIFTY का WEEKLY ANALYSIS करेंगे। और WEEKLY ANALYSIS करके मैं आपको ये बताऊंगा कि नेक्स्ट वीक मार्केट का ट्रेंड और सेंटिमेंट क्या रहने वाला है और उसके बेसिस पे हमें क्या स्ट्रेटजी बनाना है। तो सबसे पहले मैं आपके साथ एक क्रूशियल डेटा शेयर करना चाहूँगा। 2024 में अभी तक, यानी हम जनवरी से लेके मई तक की बात करें, एफआई की तरफ से 1,18,000 करोड़ का जबरदस्त बिकवाली किया गया सिर्फ 5 मंथ्स में। और ये कितना बड़ा बिकवाली है ये डेटा देखिए। सबसे ज़्यादा ईयरली बेसिस पे बिकवाली किया गया था 2022 में 2,78,000 करोड़ का बिकवाली किया गया था। उसके बाद अगर हम लास्ट 10 इयर्स की डेटा की बात करें तो जो 5 मंथ्स में बिकवाली हुआ उतना पूरे साल में भी एफआई की तरफ से बिकवाली नहीं किया गया है, यानी ये बिकवाली का ज़बरदस्त डेटा है। लेकिन ये ध्यान रखना है कि ये आपका क्या है, ये आपका है इलेक्शन ईयर। तो क्या इलेक्शन ईयर एंड होने तक यही डेटा रहेगा? इसके लिए हमें चलना होगा लास्ट दो इलेक्शन ईयर था उस टाइम पे एफआईआई का मूड और सेंटिमेंट कैसा था। तो सबसे पहले 2019 की बात करते हैं। 2019 में एफआईआई की तरफ से नेट नेट लगभग आपका 40,000 करोड़ का खरीदारी किया गया था, ठीक है। 2014 की भी बात कर लेते हैं। 2014 की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एफआईआई की तरफ से लगभग आपका 70,000 का खरीदारी किया गया, यानी लास्ट दो इलेक्शन ईयर से ओवरऑल एफआईआई का जो डेटा है वो आपका खरीदारी का है, बिकवाली का नहीं है। अगर सेम ट्रेंड और सेंटिमेंट कंटिन्यू रहता है तो ये जो लगभग आपका 1,20,000 करोड़ का बिकवाली का डेटा है, तो ये बिकवाली का डेटा नहीं रहेगा। अगर हम इसको खरीदारी बिकवाली को जीरो कर लें, यानी नेट नेट एफआईआई की तरफ से ना कोई बिकवाली किया गया ना कोई खरीदारी किया गया एफ वाई ट्वेंटी फोर में, अगर ऐसा भी कुछ होता है तो लगभग आपका 1,20,000 करोड़ का खरीदारी आएगा एफआईआई की तरफ से अभी से लेके आपका दिसंबर तक। और ये खरीदारी मार्केट को 25,000 के ऊपर ले जाने के लिए काफ़ी होगा। वहीं अगर आपका नेट नेट डेटा 30,000 करोड़ का बाइंग का आता है, जो कि एक ओवरऑल ट्रेंड रहा, तो क्या होगा, एफआईआई की तरफ से लगभग आपका 1.5 लाख करोड़ का खरीदारी आएगा अभी से लेके दिसंबर तक, और 1.5 लाख करोड़ का खरीदारी आएगा तो NIFTY आपका किस लेवल तक जाएगा उसका आप अंदाजा लगा सकते हैं। तो ऐसे ही जो डेटा आता है उसको हमें एनालाइज करना है और इससे मार्केट के आप शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म ट्रेंड दोनों को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। नहीं एनालाइज कर सकते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस तरह का एनालिसिस हम आपके साथ रेगुलरली शेयर करते रहेंगे। तो हम NIFTY के WEEKLY वाले चार्ट पे आएंगे और एनालाइज करेंगे। उससे पहले हम इंडिया विक्स को भी देखना चाहेंगे।
अगर इंडिया विक्स को देखें तो मैंने आपको लास्ट वीकली एनालिसिस वाले वीडियो में बताया था कि फोर्थ जून तक इंडिया विक्स आपका 20 से 22 के रेंज में ही रहेगा और अगर ये इसको हाईएस्ट जाना होगा तो 25 तक जाएगा और लोएस्ट जाना है तो 20 के आसपास जाएगा। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है कि इंडिया विक्स आपका 20 से 22 के रेंज में, जो कि आपका हाई नहीं है, बहुत ज़्यादा हाई विक्स माना जाएगा। इसके बावजूद भी मार्केट अपने ऑल टाइम हाई लेवल के करीब है और ये वाकई मार्केट के स्ट्रेंथ को दिखाता है कि मार्केट में हमें कितना स्ट्रेंथ देखने को मिल रहा है, इसका ये हमें क्लियर इंडिकेशन देता है। NIFTY के वीकली चार्ट पे आने से पहले हम एक बार ग्लोबल मार्केट के ट्रेंड और सेंटीमेंट को भी देख लेते हैं। तो ग्लोबल मार्केट का ट्रेंड और सेंटीमेंट आपका पॉजिटिव था, देख सकते हैं। निगेटिव हुआ एक न्यूज़ के कारण। न्यूज़ क्या था? फेड के तरफ से लोगों को लग रहा था कि इंटरेस्ट रेट कट जल्दी आएगा, लेकिन इंटरेस्ट रेट कट होगा लेकिन उसमें लेट हो सकता है और इसी न्यूज़ को लेके यूएस मार्केट में एक ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिला था। लेकिन अगर हम इस गिरावट को टेक्निकली एनालाइज करें तो सबसे पहले मार्केट आपका 39,000 के क्रूशियल लेवल करीब है और अगर इस लेवल से रिवर्सल लिया तो ठीक है, नहीं लिया तो आपका डाउ जोन्स 38,200 से लेके 38,000 के लेवल करीब आता हुआ दिखेगा। यानी ये जो सपोर्ट जोन है इस सपोर्ट जोन के करीब आता हुआ दिखेगा। क्यों? क्योंकि मार्केट में अगर आप एक पैटर्न देखें तो एम पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा और इस एम पैटर्न को कंप्लीट करता हुआ दिखेगा। या फिर आप बोल सकते हैं कि पहला टॉप आपका यहां पे बना है और दूसरा टॉप आपका यहां बना है, यानी डबल टॉप पैटर्न भी है। तो कोई भी पैटर्न आप उठा लीजिए, उस एंगल से टेक्निकली डाउ जोन्स इस लेवल तक आ सकता है। तो अगर ये इस लेवल तक आता है तो इसका प्रेशर हमारे इंडियन मार्केट पे भी देखने को मिलेगा। तो आपको अगले हफ्ते डाउ जोन्स को भी क्लोजली ट्रैक करना होगा। NIFTY के अगर हम वीकली चार्ट को एनालाइज करें तो क्लियर कट दिख रहा है कि इस हफ्ते हमें NIFTY में एक जबरदस्त ब्रेकआउट देखने को मिला है और ये सिर्फ ब्रेकआउट नहीं दिया है बल्कि 23,000 के साइकोलॉजिकल लेवल को तोड़ने के कगार पे भी है। हो सकता है कि मंडे को इसको तोड़ दे और ये जो ब्रेकआउट दिया है इसके पीछे का मल्टीपल रीजन है, लेकिन सबसे प्राइमरी रीजन है वो है आपका आरबीआई की तरफ से गवर्नमेंट को डिविडेंड देना और ये अभी तक का सबसे हाईएस्ट डिविडेंड है। लगभग आपका 2.1 लाख करोड़ का डिविडेंड दिया गया आरबीआई की तरफ से गवर्नमेंट को और ये गवर्नमेंट के एक्सपेंडिंग को नेक्स्ट फाइनेंस ईयर इंक्रीज कर सकता है। दूसरा कि एफआई की तरफ से मार्केट में बाइंग नहीं किया जा रहा था और अगर आप देखेंगे तो लगभग आपका थर्सडे को एफआई की तरफ से 4600 करोड़ का बाइंग किया गया है आपका कैश मार्केट में। और अगर आप इंडेक्स फ्यूचर की बात करें तो लगभग वहां पे आपका 7000 करोड़ का खरीदारी किया गया है एफआई की तरफ से। तो ये सारा का सारा डेटा लगभग बता रहा है कि मार्केट में आपका 11,000 से साढ़े ग्यारह हजार करोड़ का बाइंग किया गया है एफआई की तरफ से और ये मार्केट को एक पॉजिटिव सेंटिमेंट देने के लिए काफ़ी है और ब्रेकआउट देने के लिए काफ़ी था।
तो अब हमें अगले हफ्ते क्या-क्या देखना होगा कि अगर मार्केट अगले हफ्ते 23,000 का जो इमीडिएट रेसिस्टेंस लेवल है इसको ब्रेक करके ऊपर निकला तो यहाँ पे 23,300 से लेके 500 तक का रास्ता क्लियर हो जाएगा। अगर नहीं हुआ तो इसमें आपका गिरावट देखने को मिलेगा और सबसे पहले ये आपका 22,800 करीब आएगा और इस लेवल करीब आएगा तो यहाँ पे आपका एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस था तो ये रेसिस्टेंस सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया तो सपोर्ट भी इक्वली स्ट्रॉन्ग होगा। तो यहाँ पे रिवर्सल आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो रिवर्सल के लिए हम 20-25 पॉइंट का वेट करेंगे, अगर आया तो ठीक है, नहीं आया इसको ब्रेक करके नीचे गया तो लगभग 300 पॉइंट का और गिरावट आएगा और फिर ये आपका 22,500 के लेवल पे भी आ सकता है। तो 22,500 के लेवल पे आएगा, लेकिन उससे पहले दो सपोर्ट लेवल है और दोनों सपोर्ट लेवल से रिवर्सल आ सकता है, तो उसके लिए भी आपको कंप्लीटली रेडी रहना है। अब हम आते हैं BANK NIFTY के ऊपर और BANK NIFTY के अगर हम वीकली चार्ट को देखें तो यहाँ भी मार्केट में हमें तेजी देखने को मिला है और इस हफ्ते का तेजी में अगर आप फोकस करेंगे तो क्लोज और हाई लगभग बराबर ही देखने को मिलेगा, यानी NIFTY से ज़्यादा स्ट्रेंथ हमें BANK NIFTY में देखने को मिला है और क्लोज इक्वल टू हाई दिखा रहा है कि ये स्ट्रेंथ आपका आगे भी कंटिन्यू रह सकता है। तो अब BANK NIFTY में क्या करना है, अगर BANK NIFTY आपका इस दोनों कैंडल का जो ऑलमोस्ट हाई है आपका 49,000 के आसपास का, इस लेवल को ब्रेक करके अगर ये ऊपर निकल जाता है तो इसमें भी तेजी कंटिन्यू रहेगा और ये आपका 50,000 तक का रास्ता आसानी से क्लियर कर सकता है, क्योंकि उसके बीच में कोई मेजर हर्डल देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर ये 49,000 के इमीडिएट रेजिस्टेंस को नहीं ब्रेक करता है तो यहाँ पे एक रिवर्सल देखने को मिल जाएगा और मार्केट कहाँ तक आ सकता है, मार्केट सीधे आपका 48,500 के क्रूशियल सपोर्ट करीब आ सकता है। यहाँ पे पूरे पूरे रिवर्सल के चांसेस रहेंगे और रिवर्सल आता है तो यहाँ पे आपको बाई साइड वाला ट्रेड सेटअप भी लेना है। लेकिन अगर इस सपोर्ट लेवल को भी ब्रेक करके नीचे आया तो अनदर 500 पॉइंट का गिरावट आएगा और मार्केट आपका 48,000 के साइकोलॉजिकल लेवल पे पहुंचता हुआ दिख सकता है। तो इस तरीके से नेक्स्ट वीक हमें BANK NIFTY में अपना ट्रेडिंग सेटअप तैयार करना है। तो चलिए अब हम FINNIFTY के ऊपर बात कर लेते हैं। FINNIFTY के ऊपर अगर हम फोकस करें तो यहाँ भी हमें BANK NIFTY जैसा ही तेजी देखने को मिला है और इसमें भी अगर आप कैंडल पर फोकस करेंगे तो क्लोज और हाई लगभग आपका एक बराबर ही दिखेगा। और ये क्या दिखा रहा है, ये दिखा रहा है कि यहाँ पे बायर्स में स्ट्रेंथ बहुत ही ज़्यादा है और स्ट्रेंथ ज़्यादा है तो अपसाइड मूव अगले हफ्ते भी कंटिन्यू रह सकता है, लेकिन मार्केट है कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे हम 21,900 का जो इमीडिएट हर्डल है, जो कि इस दोनों कैंडल का हाईएस्ट पॉइंट है, अगर इसके ऊपर प्राइस निकलता है तभी यहाँ पे फ्रेश बाइंग बनेगा और इसके बाद यहाँ से लगभग आपका बाईस दो सौ यानी 300 पॉइंट तक का रास्ता एकदम क्लियर नजर आ रहा है। अगर ऐसा नहीं हुआ तो इसी लेवल से मार्केट में हमें गिरावट देखने को मिलेगा और आपका FIN NIFTY ये जो लेवल है 21,600 इस लेवल के करीब आपका आता हुआ दिख सकता है। यहाँ पे अगर सपोर्ट लिया तो ठीक है, नहीं लिया तो 100 पॉइंट का फिर से गिरावट दिखा के 21,500 करीब आ सकता है। तो ये सारे सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल होगा और हर एक सपोर्ट लेवल से रिवर्सल के पूरे पूरे चांसेस हैं, क्योंकि डिप में बाइंग करने वाला स्ट्रेटजी अगले हफ्ते हमें प्रायोरिटी पे रखना है। सो उम्मीद करते हैं कि NIFTY, BANK NIFTY और FIN NIFTY में नेक्स्ट वीक क्या स्ट्रेटजी फॉलो करना है क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। सो दैट्स ऑल, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।